मनपाद की ओर से कच्रा संकलन की जानकारी के लिए कुछ घरों में प्रायर की तौर पर क्योवार लगाए गए है इसकी जानकारी लेने के लिए गुर्वार को मापौर दयाशंकर तिवारी ने रवी नकर इलाकी का दिरिक्षन किया नापपुर महानगर पालिकाद पारा घर कर जाकर कच्रा उठाने की जो वैवस्ता है इस विश्य को लेकर नागरीकों की कई समस्याय सामरी आ दी है जिसका निवारन हो इस उद्देश से मनपाद पारा हर घर में क्योर लगाने की योजणा बनाए चारी है जिसका प्रायो की करने के उद्देश से शहर की रविनगर इलाके में दंस खरों में यह सिस्टम लगा गया जिसका गुर्वार को महापौर्ण डैशनकर्टी पारी निरिख शंख्या इस संब्ध में महापौर्ण नहीं अधिक जानकारी साजागी इस दोरान उन्होंने बताया कि इस सिस्टम की खास विशेशता ये है कि घर के सामदी यह QR कोड लगा होगा जो कच्रा संकलन करने वाले व्यक्ति द्वारा स्क्यान किया जाएगा जिसमें उस घर से जुड़ी कच्रा संकलन की पूरी जानकारी आसानी से प्राप्त हो सके ही महापौर कख्ष में आये उन्होंने बताये कि हमारे पास एक ऐसा सिस्टम में जिसे इस पर होने वाली सारी समस्याओं का निराकरण हो सकेगा महानगर पालिका के सभी हाधिकारी वर के साथ तातकालिन निपाने जी उसके इंचार्ज थे निपाने जी भगत जी दासरवार जी पूरी टीम के साथ में एक बार उनका प्रेजेंटेशन देखा गया प्रेजनटेशन देखने के बाद में स्मार्ट सिटी में वी उस प्रेजनटेशन को रखा गया और ऐसा निरना लिया गया कि स्मार्ट सिटी के माध्यम से हम प्रायोगएक तोर पर पहले 10 घरों में एक U.R. कोड लगा करके इसे क्या-क्या फायदा हो सकता है और यह सिस्टम प्रॉपर है कि नहीं इसके जाज करेंगे। इसलिए पाइलट प्रोजेक्ट के लिए नाकपुर मुनिसिपल करपरिशन ने इस रवी नगर के दस घरों का चैन किया। ये घरों का चैन भी जो कंपनी हकाम कर रही है उन्हों नहीं किया। अकपुर महानगरपलिका के स्वास्त के अधिकारियों ने किया, यहां QR कोड का एक स्टिकर लगाया गया और उसको स्कैनिंग करके पिछले 10 दिनों से कच्रा उठाने का यहां पर कार्य किया जा रहा है। झाल